मिशन चंद्रियान आदित्यावन के बाद अब हिंदुस्तान के मानव मिशन की तयारी जोड़ शोर से चल रही है मिशन गगन यान अगले सार तक लॉंच होगा वही आज इस मिशन में जाने वाले चारो पाइलेट भी सामने आगा है पिशले साल अगस्त में इसरो ने चंद्रियान को चांद के साउथ पोल पर उतार कर के इतिमान बना दिया था उसके बाद सूर्य मिशन पर आदित्यावन को भीजा गया लेकिन इसरो यही पर नहीं रुकने वाला अब भारत के पहले मानव मिशन की तैयारियों ने जोर पकड़ लिया है चांदो सूरज की बाद भारत एक बाप फर अंतरिक्ष पर इतियास रशने को तैयार है भारत यह अंतरिक्ष एजेंसी इसरो अपने गगन्यान मिशन पर दिन रात काम कर रहा है अंतरिक्ष यात्री बनने के लिए भारत से टेस्ट पाइलेटों ने आवेदन किया था जिसके बाद 12 पाइलेट चुने गए थे और आखिर में 4 टेस्ट पाइलेटों को चैयन हुआ सबके मन में उस्सुकता बनी हुई थी और आज उन चारों अंतरिक्ष यात्रों से बदा उट गया है सभी को स्टेंडिंग ओविशन दिया गया ग्रूप क्याप्टिन अजट कृष्णन ग्रूप क्याप्टिन अंगत प्रताप पियमोदी तिरुवन्थ पुरम के विक्रम सारभाई अंतरिक्ष केंडर पहुचे थे उन्होंने पाइलेटों से बात करके शुब कामनाय दी इस रोग के वैज्ञानिकों को सरा है विंग कमांडर शुबांचु शुक्लाद हर राष्ट की विकास यात्रा में कुछ एक्षण ऐसे आते हैं जो वर्तमान के साथ ही आने वाली पीडियों को भी परिभाशित करते हैं आज भारत के लिए ये ऐसा ही क्षण है हमारी आज की जनरेशन बहुत सवभाज शाली है जिसको जन्ग, ठल, नव और अंत्रीश में पियमोदी ने एक बाप फिर से वैज्ञानिकों को आश्वस्त किया और रॉकेट भी हमारा है और बाद में अंत्रिक्ष यात्रियों को बेड़ा जाएगा और उत्तरप्रदेश, शिमाचल और करनाटक में आज राजी सभा की 15 सीटों के लिए वोटिंग हुई और उत्तरप्रदेश में 8 सीटों पर बीजेपी को जीत मिली है गदगद यहाँ पर बीजेपी के नेता समर्था कारकरता दिखाई दे रहे है बड़ी खबर क्रोस वोटिंग के चलते यहाँ पर हार का सामना भी करना पड़ा है समाजवादी पार्टि के साथ विधायकों ने क्रोस वोटिंग की है और बड़ी जीत यहाँ पर हुई है बीजेपी की आठ उमीदवाल चुनाव में उतारे क्रोस वोटिंग ने SP का पूरा खेल बिगाड का रख दिया बता दे की दुबारा गिरती शुरू हुई थी उत्तर प्रदेश में और अब नतीजे सामने है जहां पर आठ पर BJP ने जीत हासल की है